Hello friends, welcome to my channel. आज हम घेरदार Umbrella Cut Kurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और इसकी विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने इलेवन पॉइंट फाइव इंच की ली है और टॉप पार्ट की लेंथ हमने फिफ्टीन इंच ली है। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्म होल लेंगे तो आर्म होल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ इलेवन पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी हम यहाँ पर वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी आर्म होल ड्रॉ कर लेंगे तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से बैक का आर्म होल ड्रॉ करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्म होल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और फोर इंच बैक के लिए। उसके बाद बैक नेक के लिए हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे और फ्रंट नेक के लिए हमें हल्का सा कर्व वी शेप ड्रॉ करना है। तो मार्किंग हो गई है। अभी कटिंग करेंगे। सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्म होल कट करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। अभी हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने नाइन पॉइंट फाइव इंच की ली है। जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है सिक्सटीन इंच। अभी यहाँ पे ओपन साइड से हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और उसके बाद हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगा लेना है। अभी हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसे कट कर लेना है।
तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को डबल फोल्ड करके रखा है। अभी इसको एक कोने से उठाकर हमें ट्रायंगल में फोल्ड करना है। तो इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। तो अच्छे से फोल्ड करना है, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। तो इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी टॉप पार्ट को हमें इसके ऊपर इस तरह से तिरछा रखना है। तो कमर का जितना साइज़ है उतने में इसको एडजस्ट करते हुए रखेंगे। उसके बाद हमें कमर का निशान लगा लेना है। अभी टॉप पार्ट को हटा देंगे। अभी लेंथ लेंगे हम बॉटम पार्ट की, तो बॉटम पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी फोर इंच। तो यहाँ पर थर्टी फोर इंच पे निशान लगाएंगे और इंची टिप को सरकाते हुए हम पूरे में राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे और इन सारे पॉइंट्स को राउंड शेप में जोड़ेंगे। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए कट करेंगे और यहाँ पर हमें लाइन के ऊपर ही कट कर देना है। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद देखेंगे तो ये हमारे दो पीस है, फ्रंट और बैक के, और ये इस तरह से Flared घेरा है। अभी हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले हमें फ्रंट नेक के लिए स्ट्रिप कट करनी है। तो इसके लिए ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसको फोल्ड करना है और इसके नीचे रख देना है। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। उसके बाद नेक के शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अभी यहाँ पर हम डेढ़ इंच तक का मार्जिन रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप कट कर ली है नेक के लिए। अभी हम इसको फ्रंट पार्ट में अटैच करेंगे। तो फ्रंट पार्ट को हमें ओपन करके रखना है और सीधा ही रखना है। अभी इसके ऊपर हमें स्ट्रिप को उल्टा रखना है और नेक के शेप में स्टिच कर लेना है। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं।
और इस स्ट्रिप को हमें अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेना है। तो इस तरह से इसको प्रेस करेंगे और अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगाएंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक बना लिया है। अभी हमने एक लेस ली है, तो लेस को हम वी शेप में स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से टर्न होने वाली लेस ही हमें लेनी है और स्टिच कर लेना है। तो इस तरह से हमने लेस को स्टिच कर लिया है और ये हमारा फ्रंट नेक रेडी हो गया है। अभी बैक नेक बनाएंगे तो बैक नेक बनाने के लिए ये हमने तिरछी पट्टी ली है, क्रॉस स्ट्रिप। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो हमने इस स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं। और इस स्ट्रिप को हमें अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देना है। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी स्लीव्स को रेडी करना है तो सबसे पहले स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें ये लेस स्टिच कर लेनी है। तो हमने स्लीव्स में लेस को स्टिच कर लिया है। इसी तरह से हमने दूसरा स्लीव्स भी रेडी कर लिया है। उसके बाद शोल्डर्स को भी अटैच कर लिया है हमने। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे तो स्लीव्स को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। अभी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच करेंगे तो टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से बैक पार्ट के भी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद दोनों साइड से फिटिंग कर लेनी है उल्टा करके और बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है।